नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। अब छप्पड़ फाड़ के बरसेगा पैसा, क्योंकि 2 अप्रैल से ये छह राशियाँ होंगी मालामाल। जी हाँ दोस्तों दोस्तों हमारे प्राचीन ज्योतिष के अनुसार सौर मंडल में कुल नौ ग्रह हैं और सभी ग्रहों में बुध को युवराज की उपाधि से सुशोभित किया गया है। बुध ग्रह को बुद्धि का कारक भी माना जाता है। सूर्य से सबसे नजदीक ग्रह बुध ग्रह हैं। बुध यदि आपकी कुंडली में बलवान हो तो आप बुद्धि, वाक चातुर्य, सौम्यता और समझदारी का व्यक्तित्व आदि गुणों से लैस रहेंगे। बुध के शुभ रहने से आप अपने बातों के हुनर से समझने वाले सामने वाले व्यक्ति को भी आकर्षित कर लेते हैं अपने वाणी से, और सामने वाले व्यक्ति को अपनी बात मनवा भी सकते हैं। ज्योतिष के अनुसार ग्रह हमेशा अपनी चाल बदलते रहते हैं और इनकी चाल बदलने से आने वाले दिनों में इसका प्रभाव कुछ राशि वाले जातकों के ऊपर दिखने वाला है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि अब, अब निश्चित तौर पे 2 अप्रैल से कुछ राशि वाले जातकों के ऊपर बुध का यह राशि परिवर्तन बहुत ही लाभदायक रहेगा, क्योंकि दोस्तों बुध 1 अप्रैल को राशि परिवर्तन कर चुके हैं और अपनी राशि नीच राशि में आ चुके हैं, जिसके कारण कुछ राशि वाले जातकों के ऊपर इनका बहुत ही बेहद शुभ प्रभाव रहने वाला है। ज्योतिष विद्वानों की माने तो बुध का राशि परिवर्तन 1 अप्रैल को हो चुका है, जिसके कारण कई सारे शुभ राजयोग और धनयोग का निर्माण हो रहा है। बुध ग्रह कुंभ राशि से निकलकर अपनी नीच की राशि मीन राशि में आ चुके हैं और आने वाले 15 दिनों तक इसी राशि में गोचर करेंगे। इसका अशुभ और शुभ प्रभाव सभी राशियों पर पड़ेगा। बुध के इस राशि परिवर्तन से खासकर छह राशि वाले जातकों को धन से मालामाल बनाने वाले हैं। जहां कुछ राशि वाले जातकों के ऊपर विशेष रूप से इन जातकों को धन का लाभ मिलेगा, तो वहीं यहां पर कुछ राशि वाले जातकों को हानि भी हो सकती है। लेकिन दोस्तों हम चूंकि यहां पर बात कर रहे हैं इन छह राशि वाले जातकों के ऊपर जिनके ऊपर बुध का यह राशि परिवर्तन बेहद ही अच्छा रहने वाला है। तो दोस्तों आइए जान लेते हैं कि बुध के इस राशि परिवर्तन के चलते इन छह राशि वाले जातकों के ऊपर क्या असर पड़ने वाला है और इन छह राशि वाले जातकों के ऊपर कितना ज्यादा धन का लाभ होने वाला है। तो दोस्तों आपसे अनुरोध है कि वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। दोस्तों सबसे पहली और भाग्यशाली जो राशि आती है दोस्तों वो है वृषभ राशि। बताना चाहेंगे कि बुध का राशि परिवर्तन के चलते, बुध के राशि परिवर्तन के चलते वृषभ राशि वाले जातकों के ऊपर अब बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायक रहने वाला है।
यहाँ पर वृषभ राशि वाले जातकों के नियम और कायदे कानून बहुत ही ज़बरदस्त रहेंगे और इनके जीवन में अपार खुशियाँ प्राप्त होने वाली है। धन से जुड़े मामलों में अब इनकी बड़ी इनकम बढ़ सकती है और इनके तमाम रुके हुए कार्य भी पूरे होने वाले हैं। बुध ग्रह के इस राशि परिवर्तन के चलते इनको बड़ा धन लाभ मिलने वाला है। जीवन में बहुत ही ज़्यादा कामयाबी प्राप्त करने वाले हैं। अगर इनका कोई बड़ा धन लाभ रुका हुआ था या कोई बड़ी यानी कि डील रुकी हुई थी, अब डील फाइनल होती नज़र आएगी। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त करते हुए नज़र आएँगे। दूसरी राशि जो भाग्यशाली राशि है दोस्तों, जो कि 2 अप्रैल से बहुत ही ज़्यादा धनवान बनने वाली है, वो है दोस्तों यहाँ पर कर्क राशि। बताना चाहेंगे कर्क राशि के जातकों की आपके लिए बहुत ही अच्छे अवसर आने वाले हैं। 2 अप्रैल के बाद का जो समय रहेगा आपके लिए लाजवाब रहने वाला है। आपके कैरियर में, आपके जॉब नौकरी में बहुत ही अच्छे शुभ अवसर प्राप्त होने वाले हैं। नौकरी में सैलरी में वृद्धि तो वहीं प्रमोशन की योग आपके, यानी कि आपको बड़ी खुशखबरी प्रमोशन के रूप में मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, और किसी मल्टीनेशनल कंपनी से ऑफ़र आ सकता है नौकरी के लिए, जो जातक अभी तक नौकरी की तलाश कर रहे थे या दर दर की ठोकरें खा रहे थे, अब उन की ये चिंताएँ दूर होंगी और एक नई नौकरी के रूप में उन्हें बड़ी खुशखबरी प्राप्त होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहेंगे कि घर परिवार का भी माहौल आपके लिए बहुत ही शुभदायक रहने वाला है। अगली जो राशि आती है दोस्तों, वो है दोस्तों सिंह राशि। बताना चाहेंगे सिंह राशि के जातकों की आपके लिए बुध का यह जो राशि परिवर्तन हो चुका है, बहुत ही लाभदायक रहने वाला है। आपके जीवन में अब अपार खुशियाँ प्राप्त होने वाला है और माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि के कारण अब आपके जीवन में कई सारे सुनहरे मौके मिलने वाले हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों कि बुध ग्रह के राशि परिवर्तन से इतने यानी कि अच्छे राजयोग बन रहे हैं, जिसके कारण यहाँ पर एक तो नीच भंग राजयोग का यानी कि निर्माण हो रहा है, जिसके कारण इन राशि वाले जातकों के लिए माता लक्ष्मी जी ने अपार कृपा दृष्टि अब इन राशि वाले जातकों के ऊपर बरसाने वाली है। छप्पड़ फाड़ के अब बरसेगा पैसा इन राशि वाले जातकों के ऊपर, क्योंकि माता लक्ष्मी जी प्रसन्न हो चुकी हैं। जी हाँ दोस्तों, नीच भंग राजयोग यानी कि शुक्रदेव भी बैठे हुए हैं और बुध देव अपनी नीच की राशि में बैठे हैं और उच्च के शुक्रदेव हैं। इस कारण से बहुत ही अच्छे शुभ अवसर और बुध के और शुक्र के नीच भंग राजयोग बनने के कारण अब इस सिंह राशि के जातकों के ऊपर भी बहुत अच्छा यानी लाभ मिलने वाला है। दोस्तों, इसी के चलते माता लक्ष्मी जी अब इन राशि वाले जातकों के ऊपर अपनी धन की कृपा दृष्टि बनाने वाली हैं। अगली जो राशि आती है दोस्तों, वो है यहाँ पर बता दें तुला राशि। तुला राशि वाले जातकों को बता दें कि अब माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि से आपके जीवन में अपार खुशियाँ बरसने वाली है। अब छप्पर फाड़ के बरसेगा पैसा। दो अप्रैल के बाद आपके जीवन की सारी दुख तकलीफें अब माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि से दूर होने वाली है। आपके द्वारा लिया गया निर्णय सर्वोत्तम साबित होगा और इसमें आपका मान सम्मान समाज में बढ़ेगा और इसमें धार्मिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। घर में कुछ का मांगलिक कार्यक्रम हो सकते हैं। पिताजी आपके धार्मिक यात्राओं पर जा सकते हैं तो वहीं माताजी की सेहत में सुधार देखने को मिलेगा। आपकी सेहत भी लाजवाब रहेगी तो वही जीवन साथी के साथ अच्छे संबंध स्थापित नजर आएंगे। आपके दाम्पत्य जीवन में खुशियां मधुरता रहेगी, एक दूसरे के साथ करीब रहेंगे, संतान के रूप में बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। तो वहीं दोस्तों, स्टूडेंट के लिए कामयाबी से भरा रहने वाला है। प्रतियोगी परीक्षा किसी इंटरव्यू की तैयारी में जुटे हुए हैं तो आपको जबरदस्त परिणाम देखने को मिलेंगे। पांचवी जो राशि आती है दोस्तों, वो है यहाँ पर मीन राशि। बताना चाहेंगे मीन राशि के जातकों की आपकी राशि पर नीच भंग राजयोग 2 अप्रैल से चूंकि यहाँ पर बन चुका है, क्योंकि दोस्तों बुध ग्रह अपनी नीच की राशि में और शुक्रदेव अपनी उच्च की राशि में बैठे हुए हैं, जिसके कारण दोस्तों नीच भंग राजयोग के कारण अब आपके जीवन में माता लक्ष्मी जी की कृपा से अब अपार कृपा दृष्टि बनने वाली है। धन के बड़े लाभ होने वाले हैं और आप जल्द से जल्द मालामाल, धन से मालामाल होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहेंगे कि आपके द्वारा लिया गया निर्णय सर्वोत्तम होगा। वित्तीय स्थिति में मजबूती आएगी। लोन के लिए आवेदन दे तो लोन मंजूर होता हुआ दिखाई देगा। प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी। अगली राशि यानी कि जो छठी राशि आती है दोस्तों, बताना चाहेंगे वो है कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों, आपके द्वारा लिया गया निर्णय सर्वोत्तम होगा, क्योंकि माता लक्ष्मी जी की कृपा से 2 अप्रैल से आपकी किस्मत बरसने वाली है और आपके ऊपर छप्पड़ फाड़ के बरसेगा पैसा। जी हाँ दोस्तों, अब आपके जीवन में कोई कमी नहीं रहने वाली है। अगर किसी प्रकार की कोई कष्ट, विपदाएं या कोई तकलीफ थी, अब माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि से अब वो समाप्त होने वाली है, क्योंकि अब 2 अप्रैल से बहुत ही अच्छे राजयोग और धनयोग का निर्माण हो रहा है, जिसके चलते जीवन में अपार खुशियां, अपार यानी खुशियों के साथ साथ धन संपदा अर्जित करते नजर आएंगे। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त हो सकता है। इसी के कारण दोस्तों माता लक्ष्मी जी इन छह राशि वाले जातकों को 2 अप्रैल से बहुत ही बड़ी खुशखबरी देने वाली हैं। इनके व्यापार के क्षेत्र में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करते हुए ये आगे बढ़ने वाले हैं। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, पद प्रतिष्ठा सब कुछ मिलता नजर आएगा। तो दोस्तों, अगर इनमें से कोई राशि आपकी रह गई है तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में अपनी राशि का नाम बताएं और जय माता लक्ष्मी अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिएगा। जय भगवती माँ लक्ष्मी।